अध्याय दो, वर्ण, अध्ययन बिंदु, वर्ण, वर्णों के प्रकार। अध्याय विवरण, बोलते समय हमारे मुख से अनेक ध्वनियाँ निकलती हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। दिन भर हम बहुत सी ध्वनियाँ सुनते हैं। टप टप, ट्रिन ट्रिन, ठक ठक। जब हम बोलते हैं तब हमारे मुख से भी अनेक ध्वनियाँ निकलती हैं। सेब की ध्वनि है स, ए, ब, अ, सेब। फूल फूल की ध्वनि है फ, उ, ल, अ। मुख से निकलने वाली ध्वनियों को वर्ण कहते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। वर्ण के टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्णों के प्रकार। वर्ण दो प्रकार के होते हैं। पहला स्वर अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। दूसरा व्यंजन का, खा, गा, घा, अड़ा, चा, छा, जा, झा, त्रा, टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ता, था, दा, धा, ना, पा, फा, बा, भा, मा, या, रा, ला, वा, शा, श, सा, हा। हिंदी में कुल ग्यारह स्वर होते हैं। स्वरों का उच्चारण बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता के होता है। हिंदी में कुल तैंतीस व्यंजन होते हैं। व्यंजनों का उच्चारण स्वरों की सहायता से होता है। वर्णमाला। स्वरों और व्यंजनों को मिलाकर हिंदी की वर्णमाला बनती है। सब भाषाओं की अपनी अपनी वर्णमाला होती है। हिंदी की वर्णमाला में चौवालीस वर्ण होते हैं। ये सभी वर्ण एक निश्चित क्रम में होते हैं। विशेष, हिंदी में कुछ अन्य वर्ण और भी हैं। अंग, अंगह, अह खाली। इनमें से अंग और अह खाली को स्वरों में जोड़ लिया गया है। श, त्र, ज्ञ, श्र ये संयुक्त व्यंजन हैं। ये दो अलग-अलग व्यंजनों को जोड़ने से बनते हैं। ड़, ढ, ये अतिरिक्त वर्ण हैं, इन्हें वर्णमाला में जोड़ लिया गया है। इन सबको मिलाकर अब हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण हो गए हैं। आओ दोहराएं। मुख से निकलने वाली ध्वनियों को वर्ण कहते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वरों और व्यंजनों को मिलाकर हिंदी की वर्णमाला बनती है।